आसमा काल से जोटी घटनाओं के प्रतेक्ष प्रमान आज भी प्रदेश में देखने को मिलते हैं ऐसा ही एक प्रतेक्ष प्रमान अत्थी के दनोगाट सित एक शीला पर दूसरी विशाल का शीला को देखने से मिलता है कहा जाता है कि ये शीला अग्यातवास के दोरान भीम ने धामी से गुलेल की जरिये यहां फ्रेकी थी जो आज भी हजारों बश्चों से यही स्थापित है तुफान में बुकंप आने से भी इस पत्थर को आज दिन तक कोई नुकसान नहीं पहुंचा है कुद्रक के इस निजारे को विक्सित करने के लिए अगर सरकार कोई प्रयास करे तो इसे आने वाले समय में प्रेटन की दृष्टी से प्रेटकों की दृष्टी से विक्सित करके जहां स्थानिय लोगों को अजिवी का कमाने का अफसर प्राप्त होगा वही सरकार के राजपुर्ष में भी प्रिती होगी मुझे जब दिश्चन भारत्वाज बोलते हैं मैं दानोगाट का स्थानी निवस्यों यहां से नजदी की यहां पर भीम गलोला बोलते हैं जिसको वो धामी से भीम जी ने अपने धनुष द्वाराज्यों निशान चिन बना करके उसको कि इस्थान पर मतलब उसको स्थापित किया और यह बड़ी पुरानी इसकी कहानी है राजाओं को टैम से भी इसके उखाड़ने के लिए जो इस वक्त द्रिश्यमान है वहां पर भीम का पत्थर है उसको उखाड़ने के लिए राजाओं से लेकर कि कई बार धामी से भी रियस्तवागल से राजा के भी कुछ लोग आए प्रतन किया गया है कि इसको उखाड़ा जाए वहां पर सांप और कि रिंगल होते हैं उनके द्वारा जो है वो लोग सारे भगाए गए और उसको नहीं उखाड़ सकते हैं यह बहुत पहला से लेकर कि इसका बहुत लोग प्रेटन भी इसके देखने के लिए आपते हैं और अच्छा स्थान है है यह महवारत के टाइम से हैं स्थान है इसके अच्छान है इसकी इसकी इस तान ऐसा बढ़ जाए इसका जो लोकों के जिए भी आने जाने के जिए देखने के कावलों हो अकि सरकार से ही अनुट है अनुट है अन्स्टा न्यूस के लिए अरकिसे राकेश कुमार की रिपूर्ट पर